प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के तहत बने एक लाख पचहत्तर हजार घरों का उद्घाटन किया। पीएम मोदी के इस मेगा उद्घाटन को जहां बीजेपी भुनाने में जुटी हुई है, तो वहीं कांग्रेस इसे धार्मिक मान्यताओं का हवाला देते हुए पितृपक्ष में शिलान्यास और भूमि पूजन को लेकर बीजेपी सरकार पर हमले बोल रही है। देखिए खास रिपोर्ट।
मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष के दौरान किसी भी तरह के शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। ना किसी तरह का भूमि पूजन, ना शिलान्यास, ना मकान भवन का स्वामित्व लिया जाता है, ना खरीदे जाते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता उपचुनाव में राजनीतिक लाभ लेने के लिए उपचुनाव के दो के लिए निरंतर शिलान्यास कर रहे हैं, भूमि पूजन कर रहे हैं और अब प्रधानमंत्री आवास के स्वामित्व भी पितृपक्ष के दौरान दिए जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी हमेशा गरीबों के आवास के पक्ष में रही है। हमारे नेता मनमोहन सिंह जी इस योजना को लेके आए थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता अपने राजनीतिक लाभ के लिए लोगों की धार्मिक भावनाओं को आहत कर रहे हैं। यह नहीं होना चाहिए।
निश्चित रूप से ये खुशी की हम अभिव्यक्ति करेंगे तो लोग उसको नजरिया अलग देखेंगे। इस खुशी की अभिव्यक्ति तो नारायण खुद करेंगे। नारायण की जिंदगी में कच्चे टप्पर से लेकर कच्ची दीवारों से और झोंपड़ी से लेकर जब पक्के भवन में नारायण प्रवेश कर रहे हैं, तब उनके मन में लग रहा होगा कि नरेंद्र मोदी जी ने क्या सहयोग उनके लिए किया है। तब उनके मन में लग रहा होगा कि शिवराज सिंह चौहान जी का क्या सहयोग उनको मिला है। और मोदी जी ने गरीबों की जिंदगी में जो परिवर्तन की एक आस जगाई है, कभी गरीब ने कल्पना नहीं की थी कि वो बारिश में जाता था, लकड़ी बीनता था, गीली लकड़ी लाता था, आंखों में लासू आंसू आते थे, बच्चों को कच्ची पक्की रोटी खिलाता था, गैस के चूल्हे का सपना नहीं था। गैस के चूल्हे का सपना दिया, कभी पक्की छत के गरीब के बारे में सोचा नहीं था कि पक्की छत उसको भी नसीब होगी। लेकिन आज नारायण के मकान को देखकर लगता है कि नारायण के भाग में भी न जो है ये पक्की छत उसको मिली है। और मोदी जी का हम हृदय से धन्यवाद देते हैं और शिवराज सिंह चौहान जी का भी धन्यवाद देते हैं कि एक लाख पिचहत्तर हजार लोगों को मध्य प्रदेश के गरीबों को पक्के आवास मिले हैं। भगवान इस आवास की कल्पना को हर गरीब के घर तक पहुंचाए, उसका गरीब का हर पक्का मकान हो, गैस का चूल्हा हो, बच्चों को पढ़ने की शिक्षा की व्यवस्था हो, स्वास्थ्य के चिकित्सा की आयुष्मान व्यवस्था हो। मैं मोदी जी को, शिवराज जी को हृदय से धन्यवाद।